इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक हैं श्री गुलाब चंद कांता, मनीष, सरिता, नीरज, मनीषा, प्रियल, प्रियांश, आर्ष, आरना शाह एवं परिवार।
या हम सभी अपने जीवन में सुख और गुणों की अभिवृद्धि के लिए नीति के विषयों का श्रवण कर रहे हैं। नीति हमें एक पॉजिटिव एटीट्यूड और एस्पेक्ट सिखाती है। नजरिया बनाने की अगर कोई कला सिखाता है तो उसका नाम नीति है। वस्तु वही है, व्यक्ति वही है, प्रकृति वही है, नज़ारे भी वही है, बस नजरिया व्यक्ति का बदलता जा रहा है। परमात्मा भी वही है, इंसान भी वही है, व्यक्ति का नजरिया बदलता जा रहा है। जैसा नजरिया बदलता है वस्तु वैसी दिखती है, व्यक्ति वैसा दिखता है। एक ही वही लड़की अपने पिता को बेटी लगती है और वही लड़की, वही कन्या, वही स्त्री जिससे शादी हो जाए उसको पति लगती है, पत्नी लगती है। और वही कन्या पति देखे तो पत्नी और बेटा देखे तो माँ लगती है, भाई देखे तो व्यक्ति वही है, वस्तु वही है। हमारा एटीट्यूड बदल रहा है, हमारा नजरिया बदल रहा है। तो हमको आज की नीति में समझना है कि हमें अपने नजरिए को कैसे बिल्ड कर सकते हो, वस्तु को देख करके, व्यक्ति को देख करके हम कैसे उससे सही चीज का उपयोग कर पाए। आज की नीति कह रही है कि नेगेटिव लोगों से नेगेटिव ऊर्जा निकलती है और पॉजिटिव लोगों से पॉजिटिव ऊर्जा मिलती है। तो अगर आप चाहते कि आपसे पॉजिटिव ऊर्जा मिले, लोग आपके पास आए तो लगे कि कुछ कहीं आए हैं, दुकान पर आए तो माल लेकर के जाए, घर पर आए तो प्रशंसा करके जाए, मंदिर में आए तो धर्मात्मा की तरह आपकी तरह गुण ग्रहण कर ले, ये चाहते हैं तो नेगेटिव ऊर्जा को दूर रखें, नेगेटिविटी को दूर रखें। क्योंकि नेगेटिव जो आपका एस्पेक्ट्स या फिर नेगेटिव आपका मन होता है वो सब कुछ आपको नेगेटिव दिखाता है और ऊर्जा भी नेगेटिव मिलती है। देखो आप एक हाथ ऐसा करो और एक हाथ ऐसा करो, मैं आपको दिखाता हूँ। इस हाथ में एक बढ़िया कटोरी रखना और एक रसगुल्ला रखो जो एकदम खुशबू आ रही, जिससे सूंघो, आ रही क्या आ रही है। और इस हाथ में मल का टुकड़ा रखो जो सुबह छोड़ के आया, बदबू आ रही क्या? यही नेगेटिव पॉजिटिव में अंतर है। जब आपका मन नेगेटिविटी में जाए, समझना कि मैं मल को रखा हूं।
मैं मल को रखा हूं तो बदबू आ रही है, एक सुंदर सा रसगुल्ला रखूंगा, मैं गुलाब जामुन रखूंगा, खुशबू आ रही है। पॉजिटिव ऊर्जा अगर आप देना चाहते हो किसी को और स्वयं भी रखना चाहते हो तो आपको पॉजिटिविटी लाना पड़ेगी। मल कोई पसंद नहीं करता और रसगुल्ला हर कोई पसंद करता है, गुलाब जामुन हर कोई पसंद करता है, क्योंकि उसके अंदर भी खुशबू है तभी तो बाहर आ रही है। जिसके पास से नेगेटिविटी मिले, इसका अंदर उसके अंदर कितनी नेगेटिविटी ऊर्जा है, बाहर इतनी है तो अंदर कितनी होगी। आप किसी रोड से निकलो जहां नाली वगैरह हो, बदबू आएगी। जब बाहर इतनी बदबू है, अंदर कितनी होगी। जिस व्यक्ति के पास से नेगेटिविटी फील हो रही हो, अंदर कितनी होगी। पॉजिटिविटी बढ़ाना है। हमारा कहना है कि अपन को अपने आप को, स्वयं को एक सर्वर बनाना है कि लोग अपने पास आकर के डाटा लेकर के जाएं। वो ऐसी पॉजिटिव ऊर्जा चाहिए, क्योंकि पॉजिटिव लोगों के पास रहेंगे तो पॉजिटिविटी मिलती है। इसलिए भैया पॉजिटिव लोगों के पास रहें, नेगेटिव लोगों से कोसों दूर रहें, नेगेटिव लोगों से कोसों दूर रहें। मैं आपको बताता हूं एक बात कि जो नेगेटिव लोग होते हैं वो डरपोक होते हैं। कोई भी काम करने के पहले उनके मन में यही आता है, यार नहीं हो पाएगा, अरे कठिन है, नहीं हो पाएगा। और जो पॉजिटिव एटीट्यूड रखते हैं वो सोचते हैं कि चलो कुछ ना कुछ तो अच्छा जरूर होगा। हर दिन अच्छा नहीं होता, मगर हर दिन में कुछ ना कुछ अच्छा जरूर होता है, उसको ग्रहण करना सीखे। एक व्यक्ति को सीताफल दिया गया, उसने नाली में फेंक दिया, बोले इसमें तो छिलका ही इतना मोटा है। अरे एक बार खोल के तो देख, खोल के तो देख, खोल के देखेगा नहीं अंदर मिलेगा कैसे। जो नेगेटिव लोग होते डरपोक होते हैं, पॉजिटिव लोग होते बहादुर होते हैं। कुछ भी हो खेल लेंगे, चलो पॉजिटिविटी तो लाओ। आप नेगेटिव रहोगे तो व्यक्ति, कर्म, परिस्थितियां सब आप पर हावी होंगी, और आप अगर पॉजिटिव हो सब आप, आप सब पर हावी होते मिलोगे। अच्छा आप देखो, जब सीता हरण हुआ, जैन रामायण की कथा करता हूं, सीता हरण हुआ तो राम ने कहा सुग्रीव से कि तुम्हारी सुतारा मैं ढूंढ कर देता हूं, ला करके देता हूं, लेकिन तुम सीता को बताओगे। उसने कहा जी। जब सीता का पता लगाया तो मालूम चला रावण के पास है। सुग्रीव कहता है भैया अपन तो दूसरी देख लो आप, तो मैं आपको अपनी कन्याओं से विवाह कराता हूं, मेरी पत जिस जो चाहिए सो ले लो, लेकिन भूल जाओ। लक्ष्मण कहते क्यों? बोले आप रावण को जानते नहीं हो। लक्ष्मण की भौहें तन गई। लक्ष्मण, लक्ष्मण क्या कहते हैं? नेगेटिविटी पॉजिटिविटी ढूंढना इस कथा में। लक्ष्मण कहते हैं तुमसे सहायता नहीं मांग रहा हूं, तुमसे रास्ता पूछ रहा हूं, कर तो मैं अकेले ही लूंगा, क्योंकि उनके अंदर पॉजिटिविटी थी। अब डर लगे क्या करें, जाम्बू नद वो कहते हैं कि भैया लपड़े में नहीं पड़ो, सब मिटेंगे।
सब मिटेंगे। हनुमान का नाम आया, हनुमान थे पॉजिटिव, बोले मैं जाऊंगा, मैं बात करके आऊंगा, आप लोग धैर्य रखो। हनुमान गए, पॉजिटिविटी लेकर के गए, और वहां से आकर उन्होंने ये नहीं कहा कि बड़ी विकट परिस्थिति, उन्होंने कहा नहीं, सीता जी को मैंने भोजन करवाया है, अब अपन जाकर के सीता जी को लौ-, लौटा के लेके भी आएंगे। ये पॉजिटिविटी हनुमान जी की थी। अपने को हनुमान बनना है, रावण नहीं बनना। पॉजिटिविटी रखना है लाइफ में। जब भी नेगेटिविटी आए सोचना हे रावण, जैसी पॉजिटिविटी आए, हाँ हे हनुमान। राम लक्ष्मण हनुमान ने पॉजिटिविटी लिए थे, तब तो इतना बड़ा युद्ध जीते। कहते हैं कि नेगेटिव सोच वाले जो होते हैं उनके साथ एक बहुत बड़ी समस्या होती है। जो नेगेटिव सोच वाले होते हैं वो समस्याओं का जब समाधान मिलता है तो उन समाधान में भी समस्या ढूंढते हैं। वो जो नेगेटिव सोच वाले होते हैं वो समाधान में भी समस्या ही ढूंढते हैं। कैसे? अगर आपने कहा भैया अपन को जहाजपुर चलना है तो अपन टवेरा कर लें क्या? टवेरा यार कभी कभी पंचर हो जाती है यार, तो अपन बहुत सारे लोग हैं टेम्पो ट्रेवलर कर लेते हैं, इतना खर्चा क्यों करें यार। तो आप नेगेटिविटी वाला जो होगा उसको समाधान दोगे ना, वो एक नई समस्या लाएगा। हमको टीम वो पसंद है जो समस्या में भी समाधान देखे, वो पसंद नहीं है जो समस्या में समाधान ना खोज करके समाधान में समस्या देखे। समाधान में समस्या देख रहा है, कितनी बड़ी नेगेटिविटी है। कोई हमारे पास आया, महाराज जी हमको वैराग्य है, कोई बात नहीं, दस दिन हमारे पास रहो, फिर घर वालों का क्या होगा, मम्मी पापा आ गए तो अब तुम घर जाओ भैया। तुमने समाधान पूछा, वो समाधान में समस्या ढूंढना चालू कर दे। इसलिए stay away from negative peoples, they have problems for all the solutions. उनको हर सॉल्यूशन में प्रॉब्लम ही मिलती है। अगर आप नेगेटिव हैं तो आप स्वयं में एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, सॉल्यूशन नहीं है। अपन दूसरे के लिए सॉल्यूशन बने, स्वयं के लिए भी एक सॉल्यूशन बने। कब तक आप दूसरे से सलाह लोगे, कब तक आप दूसरे से काम लोगे? एक दिन ऐसा आए कि लोग आपसे काम लेने आए। वो तब होगा जब आप पॉजिटिविटी के साथ उतरोगे। भूलना नहीं, एक मटके में अगर मल भरा हो तो उसमें से क्या निकलेगा? मल की बदबू आएगी। और एक मटके में अगर सुगंधित रूह अफ़ज़ा भरा हो तो रूह अफ़ज़ा रसना की खुशबू आएगी। आपके अंदर से नेगेटिविटी आए, समझ लेना मल भरा है। आपके अंदर से पॉजिटिविटी आए मतलब रूह अफ़ज़ा भरा है। क्या भरा है आप खोजो। मैं तो अपने पास हमेशा पॉजिटिविटी रखता हूं। अगर मेरे पास कोई दुखी भी आए, मेरा मानना है दुख वो भूल जाएगा। क्यों? क्योंकि हम उसको इतनी पॉजिटिविटी देते हैं।
जिनके घर में अगर कभी कोई प्रॉब्लम है, मैं आपको एक बताता हूं बात की, अगर घर में किसी का वास्तु खराब है, ठीक नहीं हो रहा, पॉजिटिविटी लाओ आप, वास्तु खराब है ना, पुण्य ठीक कर लो। और वास्तु खराब है, नहीं सुधर रहा, आप अपने घर के मेन हॉल में, कमरों में चार कोनों में चार दीपक सरसों के तेल के, बीच में शुद्ध घी का प्योर वाला, बाजार वाला नहीं, उसका दीपक रखो, चार बातियां लगा करके जलाओ और इतना ध्यान रखना आग ना लगे। फिर देखना अगर आपने एक हफ्ते लगातार किया, घर में जो पॉजिटिव ऊर्जा आएगी वो कभी पहले फील नहीं हुई होगी। इस स्फटिक का प्रयोग करो। बहुत सारे ऑप्शंस हैं। वास्तु भी खराब है, इसका ये मतलब नहीं कि कूद जाओ छत से, अरे एक बार अंदर पॉजिटिविटी झांको, सब मिलेगा। ऐसा विचार करना। शेष आगे देखेंगे। भगवान महावीर स्वामी की।
इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक थे श्री गुलाब चंद कांता, मनीष, सरिता, नीरज, मनीषा, प्रियल, प्रियांश, आर्ष, आरना शाह एवं परिवार।